Elsa के हॉट होने के बावजूद भी सबको Frozen Kyo Pasand आई? I mean Elsa बवाल दिखती है, लेकिन फिर भी मर्द हो या औरत, बुढ़ा हो या जवान, ये है सबकी जान। क्योंकि सबसे पहली बात, मैं इस बार प्राउडली कह सकता हूं कि डिज्नी ने इस बार मॉडर्न मैन को ढंग से पोर्ट्रे किया है, क्योंकि इससे पहले डिज्नी प्रिंसेसेस की कहानियों में मर्दों की कोई इज्जत नहीं रहती थी। एक लव इंटरेस्ट स्टेरियोटाइप बना के दिखा देते थे, जो कि पिक्चर में औरतों के लिए बस एक रोमांटिक ऑब्जेक्ट होता था, बस। लेकिन Anna एंड क्रिस्टॉफ का क्लाइमैक्स तक एज अ फ्रेंड बना के दिखाना, जो कि दोनों के बीच में लफड़ा था, लेकिन कहानी का कोई फेरी टेल आउटकम नहीं निकलता है कि यहाँ अंत हुआ, सब कुछ ठीक हुआ और मामला खत्म, बल्कि इसमें बेंच पॉलिटिकल सब प्लॉट्स और जोक्स चल रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, उसकी बहनी के पास एक दिमाग है। Elsa अपनी पागल बहन को समझाती भी है कि भाई तुम किसी से ऐसे शादी नहीं कर सकती जिसे तुम आज मिली हो, और बस इस लाइन ने पूरे डिज्नी प्रिंसेसेस के लॉजिक को कोलैप्स कर दिया, एंड I love that. और इसके ऊपर भाई Elsa का हॉट होना हेल्प तो करता ही है।